शिक्षक छात्र से, तिनके का बहुवचन बताओ। छात्र, जी झाड़ू। महिला ग्राहक दुकानदार से, भाई साहब एक शीशा चाहिए। दुकानदार, हाथ का शीशा? महिला, नहीं मुंह का शीशा, हाथ तो मैं बिना शीशे के भी देख सकती हूँ। एक भिखारी सरकारी नल पर नहा रहा था। तभी उसके एक भिखारी मित्र ने कहा, यार जहाँ तक मुझे याद पड़ता है तुम पिछले महीने ही तो नहाए थे। दूसरा बोला, यार तुझे तो मालूम ही है कि मुझे साफ सुथरा रहने की आदत है। एक मैनेजर से पूछा गया, तुम्हारी सबसे बड़ी योग्यता क्या है? मेरी पत्नी। और तुम्हारी सबसे बड़ी कमजोरी क्या है? दूसरों की पत्नी। पत्नी, ए जी आज मैंने बड़ी मुश्किल से सोहन हलवा बनाया था, कैसा लगा? पति, तुमने जितने परिश्रम से बनाया था मैंने भी उसे उतने ही परिश्रम से खाया। एक मोटे सेठ बस में सवार होना चाहते थे, लेकिन मोटापे की वजह से घुस नहीं पा रहे थे। पीछे वाला आदमी बड़ा परेशान था कि कहीं बस न छूट जाए, इसलिए उसने जोर से एक लात मारी और सेठ जी बस का दरवाज़ा पार करके सीट पर जा बैठे। वह आदमी दिल ही दिल डर रहा था कि सेठ जी लड़ न पड़े, पर सेठ जी बड़ी नरमी से बोले, शुक्रिया, उतरने के समय भी मेरी मदद कीजिएगा। जज ने बंदी को घृणा से देखते हुए कहा, मुझे लगता है कि तुम बार बार मेरी अदालत में ही लाए जाते हो। बंदी, हुजूर आपका प्रमोशन नहीं होता तो मेरी क्या गलती है। अध्यापक छात्र से, तुमने मेरा दिमाग खराब कर दिया, कल मैं तुम्हारे पिताजी से मिलूंगा। छात्र अध्यापक से, सर पिताजी से नहीं चाचा जी से मिलिए, डॉक्टर तो वे हैं। जज चोर से, तुम जानते हो झूठ बोलकर कहाँ जाओगे? चोर, नरक में। जज, और सच बोलकर? चोर, जेल में। डॉक्टर ने कमरे से बाहर आकर पेचकस मांगा। थोड़ी देर बाद बाहर आकर डिब्बा खोलने का चाकू मांगा और फिर एक हथौड़ा। पति ने घबराकर पूछा, क्यों डॉक्टर साहब, मेरी पत्नी के साथ क्या गड़बड़ है? डॉक्टर ने माथे का पसीना पोंछते हुए कहा, अभी तो पता ही नहीं चला, पहले मैं अपना बैग तो खोल लूं। एक महिला पहली बार रेल के वातानुकूलित डिब्बे में बैठी थी। रात के समय एक कुली कंबल लेकर आया। उस महिला ने पूछा, कितने कितने के हैं? वह बोला, छः रुपये का एक। इस पर वह महिला बोली, दे दीजिए, इतने सस्ते तो सूती खेस भी नहीं मिलते।
जो दो आदमी चेयरमैन के चुनाव के लिए खड़े हुए हैं, उनके बारे में आपकी राय क्या है? रिपोर्टर ने एक नागरिक से पूछा। भगवान की दया है कि मैं कि उसमें से केवल एक ही चुनाव जीतेगा, नागरिक ने कहा। बेटा अपने बाप से पूछ रहा था, ये कहा जाता है कि बाप बेटे से होशियार होता है, क्या ये सच है? हाँ, बिल्कुल सच है। अच्छा, ये बताओ भाप का इंजन किसने ईजाद किया? जेम्स वाट ने। माना, परंतु जेम्स वाट के बाप ने क्यों नहीं ईजाद किया? लंबी बीमारी से उठे हिंदी के एक गीतकार जब कुछ ठीक होने लगे तो डॉक्टर से बोले, डॉक्टर, यदि मैं अब कुछ काम करूं तो कोई हर्ज तो नहीं है? डॉक्टर ने कहा, दिमाग पर जोर पड़े ऐसा कोई काम नहीं कीजिएगा। डॉक्टर, मैं तो बस कुछ कविताएं लिखना चाहता हूँ। लिखने की उतावली से पीड़ित कवि ने डॉक्टर की ओर देखते हुए पूछा, कविता लिखने में कोई हर्ज नहीं है, बस दिमाग पर जोर पड़े वह काम न करें। मेरा एक मित्र विश्वविद्यालय की परीक्षा में बैठा। उस विभाग के बारे में अक्सर सुनने में आता था कि परीक्षा फल में भारी गड़बड़ होती है। जल्दी ही इसका परिणाम भी मिल गया। बीमारी की वजह से एक पर्चा न दे पाने के बावजूद मेरा मित्र पास हो गया। उसने पत्र लिखकर पूछा कि ऐसा कैसे हुआ? वहाँ से छपा छपाया जवाब आया, बोर्ड का निर्णय अंतिम है। शराबी लपक कर बस में चढ़ा और गिरजाघर के एक पादरी के बगल में बैठ गया। पादरी ने दुखी होकर कहा, बेटे, तुम नहीं जानते कि तुम सीधे नरक की तरफ जा रहे हो। यह सुनते ही शराबी खड़ा हो गया और चिल्लाया, ड्राइवर, बस रोको, मैं गलत बस में चढ़ गया हूँ। मेजबान, आना ही था तो चिट्ठी से सूचना तो दे देते। अतिथि, चिट्ठी डालता तो तुम यहाँ कैसे मिलते?